जब मन करे बिल्कुल south Indian style idli sambar खाने का तो घर पर इसे बनाइए, होटल का चक्कर ना लगाइए। आज हम बनाएंगे बिल्कुल ऑथेंटिक टेस्ट वाली सांभर। इसे हम बनाएंगे इंस्टेंटली, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और जो इडली है इसे भी हम इंस्टेंटली बनाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट जालीदार इडली है, खाकर बस दिल खुश हो जाएगा। इडली को बनाने के लिए आपको रात भर चावल दाल भिगोने की ज़रूरत नहीं है, इसे रखने की ज़रूरत नहीं है। दोनों ही रेसिपी इंस्टेंटली बनती है और इतनी टेस्टी है ना कि होटल की ब्रेकफास्ट को भी फेल कर देगी। आप इसे एक बार बना लेंगे ना, घर पे सब आपकी तारीफ़ किए नहीं थकेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना Channel sony's kitchen.
तो चलिए सबसे पहले हम इडली के लिए बैटर बनाते हैं। एक बोल में लेंगे एक कप सूजी यानी कि रवा, इतनी ही क्वांटिटी में यानी कि एक कप हम इसमें दही ऐड करेंगे। अगर आपके पास दही नहीं है, आप उस वक्त इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं तो आप क्या करें, एक कप दूध लीजिए, इसमें एक बड़ा चम्मच सिरका डालिए। सिरका डालने के बाद दूध जो है वो कर्डल हो जाएगा और फिर आप इसमें ऐड करें। जो सिरका है यानी कि विनेगर, उससे खटास आएगी और दूध कर्डल हो जाएगी, उससे क्रीमीनेस आएगी। तो इस तरीके से आप दही के जगह वो ऐड कर सकते हैं। दही अगर खट्टा लेंगे तो ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा, तो यहाँ पर फ्रेश दही की ज़रूरत नहीं है, खट्टा दही लीजिए। दही वाले बर्तन में ही मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया है। इस, इस वक्त हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस इसे मिक्स करेंगे इतने ही दही और हल्के से पानी डाल करके अच्छे से फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब इस बैटर को हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही ढककर छोड़ देंगे, तब तक हम सांभर बनाएंगे। जब तक हमारा सांभर रेडी होगा सूजी हल्की फूल जाएगी। अब यहाँ पर देखिए सांभर बनाने के लिए मैंने थोड़े से कटे हुए भोपला लिया है, लौकी लिया है, ग्रीन बीन्स और एक गाजर काट कर लिया है। सब्जी अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं, या आप चाहे तो आलू डाल सकते हैं, ड्रम स्टिक्स डाल सकते हैं। और आधा कप तुअर दाल को मैंने 10 मिनट पहले ही भिगो लिया था, तो ये रेडी है भीग करके। 3 टमाटर काट कर लिए हैं। अब चलिए कुकर चढ़ा लेते हैं गैस पर। फ्लेम को ऑन करके कुकर में डालेंगे लगभग 2 बड़े चम्मच तेल। तेल के गर्म होने पे यहाँ पर 2 कटे हुए प्याज डालेंगे, 2 यानी कि मीडियम साइज़ के 2 प्याज है ये, और इसे भी मैंने ऐसे मोटे-मोटे काट लिए हैं। प्याज को हल्का सा भूनेंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे आधा इंच का कटा हुआ अदरक और कुछ 6 से 7 कली लहसुन की कली, इसे भी मैंने बारीक काट कर लिया है। और यहाँ पर किसी भी चीज़ को हमें ब्राउन नहीं भूनना है, इसे बस हल्का सा ट्रांसलूट होने देंगे।
जब अदरक लहसुन का हल्का सा कच्चापन निकल जाएगा, प्याज हल्की ट्रांसलूट सी हो जाएगी, तब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को लगभग दो मिनट हम भूनेंगे, ये जब हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी तब तक। अब टमाटर जैसे भुन जाएगी हल्की सी, तब हम इसमें इमली का रस डाल देंगे। हमने तीन टमाटर लिया था, फिर भी हम इसमें गाढ़ा इमली का रस है तो एक बड़ा चम्मच भर के डालेंगे, अगर पतला रस है तो दो बड़े चम्मच डालेंगे, क्योंकि हम जिस तरीके से ये सांभर को बनाएंगे सांभर अच्छी क्वांटिटी में बनेगी। तो आप देखना ज़रा। अभी हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच। इसके अलावा एक बड़ा चम्मच कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डालेंगे, इससे कलर अच्छी आएगी। आप लोग को पता है होटल वाले भी इसी तरीके से बनाते हैं, जिससे कम क्वांटिटी के दाल में भी बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में सांभर बनकर तैयार होती है। अब देखिए टमाटर इमली सब कुछ पक चुका है, तो इस वक्त हम इसमें एक बड़ा चम्मच गुड़ डालेंगे। मैंने पाउडर वाला लिया है, आप नॉर्मल गुड़ को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ ज़रूर डालें क्योंकि जो इमली की खटास है, टमाटर की खटास है, गुड़ उसे बैलेंस करेगी। सब्जियों का ऐड कर देंगे जो भी हमने काट कर लिया है। अगर आप भिंडी डालते हो तो भिंडी को आप थोड़ी देर बाद डालें, क्योंकि भिंडी में लसीलापन होता है। पता है दोस्तों, आज जब मैं सांभर बना रही हूँ ना, मम्मी की बड़ी याद आ रही है, क्योंकि मैंने सांभर बनाना मम्मी से सीखा है। और मम्मी जब बचपन में सांभर बनाती थी, डबल क्वांटिटी में उन्हें बनाना पड़ता है, क्योंकि ऐसे ही कटोरी कटोरी हम चट कर जाते थे, वो ख़त्म हो जाता था। तो बहुत याद आ रही है आज मम्मी की। खैर चलिए देखिए मैंने यहाँ पर दाल ऐड कर दी है, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आप नमक अगर अभी कम डाल रहे हो बाद में चेक करके भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये जो सांभर है ना इतनी अच्छी क्वांटिटी में बन जाती है ना, आप पहले नमक डालोगे बाद में आपको कम ही पड़ने वाला है। तो देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। यहाँ पर मैं अभी दो कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। पानी इसमें और भी जाएगा, लेकिन एक ही साथ में अभी हम पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि अभी अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे कुकर में जब सीटी लगेगी पानी बाहर आएगी, इसीलिए अभी इतना ही पानी डालेंगे जिससे कि डिप हो जाए सब्जी दाल सब कुछ। और कुकर का ढक्कन लगाएंगे, मीडियम फ्लेम पे इसमें चार से पाँच विजिल आने देंगे। तब तक हम एक मसाला प्रिपेयर करेंगे जो कि सांभर में जान डाल देती है। इसके लिए मैंने लिया है दो बड़े चम्मच चना दाल, एक बड़ा चम्मच उड़द के दाल, एक बड़ा चम्मच धनिया, एक छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच सौंफ और आधी छोटी चम्मच मैंने लिया है मेथी के दाने। अब इसके अलावा पाँच से छः देगी मिर्च या कश्मीरी रेड चिली हम ले लेंगे, इससे कलर बहुत अच्छी आएगी, तीखा नहीं होगा। अब इन्हें भून लेंगे, सूखा ही हम भुनेंगे, ड्राई रोस्ट करेंगे। फ्लेम को मीडियम पे रखें।
आप इसे ऐसे भूनकर पाउडर बनाकर स्टोर कर सकते हैं। आप अगर तुरंत यूज़ करते हैं तो इसमें थोड़े से करी लीव्स भी डाल दें। आप इसमें थोड़े से सूखे नारियल भी डाल सकते हैं। ये भून चुके हैं, तब तक देखिए कुकर में ये चौथी विजिल आ चुकी है। तो अभी हम कुकर को ठंडा होने देंगे। जब तक कुकर ठंडी होती है तब तक हम ये पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास रेडीमेड सांभर पाउडर नहीं है तो भी ये पाउडर आप डाल देंगे ना, आपको किसी रेडीमेड सांभर पाउडर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए ये बन चुका है। तब तक हमारा जो कुकर जो है ठंडा हो चुका है, प्रेशर निकल चुकी है। तो चलिए उसे चेक करते हैं। देखिए विज़ल को उठाकर चेक करें, प्रेशर पूरी निकल जाए तभी आप कुकर का ढक्कन खोलें। अभी आप देख सकते हैं दाल सब्जी सब कुछ अच्छे से पक चुकी है। हल्का सा इस तरीके से स्मैश करें। अगर आप सब्जियों को गलाना चाहते हैं तो आप घोटने से घोट लें। अब देखिए हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे लगभग और दो कप जितना अभी पानी डाल रही हूँ। और अब हम जो पाउडर रेडी करके रखे थे ना वो ऐड कर देंगे। इस पाउडर को आप चाहे तो थोड़े से पानी में घोल बनाकर ऐड करें तो आपको मिक्स करने में दिक्कत नहीं होगी, अच्छे से मिक्स हो जाएगी। वैसे ये अभी हो जाएगी। देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। जैसे ही आप ये पाउडर डालेंगे सांभर गाढ़ी होगी तो कंसिस्टेंसी को चेक करके आप पानी डालें और इसमें अच्छे से दो तीन उबाल आने तक पकाएं। अब अगर आपको मन कर रहा है कि रेडीमेड सांभर पाउडर डालना है तो थोड़ी सी रेडीमेड सांभर पाउडर अगर घर में है तो डाल दीजिए, नहीं भी डालेंगे तो आपकी सांभर उतनी ही टेस्टी बनेगी जितना आपको रेडीमेड सांभर पाउडर से टेस्ट मिलती है। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा सांभर का कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। नमक चेक कर ले, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो ऐड करें। चलिए इसे पकने देते हैं, तब तक हम इसके लिए तड़का बनाते हैं। तड़का के लिए एक पैन में मैंने थोड़े से तेल गरम किया है। दो छोटे चम्मच जितना सरसों डालेंगे, एक छोटी चम्मच जीरा और यहाँ पर हम ऐड करेंगे थोड़ी सी चने की दाल, आधी छोटी चम्मच जितना, आधी छोटी चम्मच जितना ही डालेंगे उड़द के दाल और थोड़े से मेथी के दाने, एक चौथाई छोटी चम्मच मेथी के दाने। इसके अलावा सूखे लाल मिर्च और करी लीव्स। करी लीव्स के बगैर तो सांभर बन ही नहीं सकती है, तो इसका तड़का लगाएंगे और हींग ज़रूर डालें। एक चौथाई छोटी चम्मच आप इसमें हींग डालें। हींग के बिना तो सांभर अधूरा होगी। हींग डालने के बाद पूरा तड़का हमारा रेडी हो चुका है। इस तड़के को हम हमारा जो सांभर रेडी हुआ है उसमें ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू तो आ रही है और सांभर दिखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है। सांभर रेडी हो चुका है, मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। इस सांभर को आप दो दिन भी स्टोर करेंगे ना, ये ख़राब नहीं होगी। तो चलिए फाइनली कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे और फ्लेम को ऑफ करके कुकर का ढक्कन बंद करके इसे साइड में रखते हैं और इडली बनाने की तैयारी करते हैं। इडली बनाने से पहले इडली वाला जो प्लेट है उसे ग्रीस कर लेंगे। थोड़ी सी तेल डाल करके, गलती से थोड़ा ज़्यादा ही तेल गिर गया है, कोई नहीं, एक और प्लेट है जिससे कि इसी तेल में ग्रीस कर लूँगी। इस तरीके से इडली की प्लेट को ग्रीस कर लिया है, इसे रखते हैं साइड में। अब चेक करते हैं बैटर की क्या हाल है। अब आप देख सकते हैं सूजी जो है अच्छे से फूल चुकी है, दही और जो हमने हल्के से पानी डाला था उसे सोख चुकी है, जिस वजह से सूजी अच्छे से फूल गई है। अब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। पानी आप एक साथ में ज़्यादा ना डालें, स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। लगभग दो तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से फेंटे, जिससे कि इसमें वॉल्यूम क्रिएट होगी। जब आप इडली बनाएंगे इडली बहुत ही अच्छा फूलेंगे। इस बैटर को पतला ना करें, अगर आप बैटर पतला करेंगे तो इडली जो है पतली पतली बनेगी। इडली जो है फ्लफ़ी मतलब सॉफ्ट तो होगी लेकिन ऊंचा नहीं होगा, पतला पतला सा इडली होगा क्योंकि बैटर पतला है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट एक छोटा सा पैकेट, और इसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ी सी पानी डालेंगे एक चम्मच जितना। और अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच तेल। इससे जो आपकी इडली बनेगी ना बहुत ही जालीदार बनेगी, तो आप तेल जो है ज़रूर डालें, एक छोटी चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर आपको तेज़ तेज़ नहीं फेंटना है, बस आप धीरे से मिक्स करें, लेकिन ऐसा नहीं कि बिल्कुल इसमें बबल्स है और तुरंत आप स्टीमर में डाल देंगे, ऐसा ना करें। अच्छे से मिक्स कर ले, ये बबल्स ख़त्म हो जानी चाहिए। और देखिए हमारा जो बैटर है वो परफेक्टली रेडी हो चुका है। इसे हम डालेंगे हमारे इडली वाले प्लेट में। अगर आपके पास इडली स्टीमर नहीं है तो आप नॉर्मल कढ़ाई ले, पानी डालकर एक स्टैंड रखते नीचे और छोटी-छोटी कटोरियों में इस तरीके से बैटर डालकर आप इडली बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर स्टीमर में पानी गर्म कर लिया है। ये प्लेट को हम अंदर रखते हैं और ढक्कन ढककर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इडली को स्टीम होने देंगे। 10 मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं नाइफ़ या टूथपिक डालकर, अगर क्लीन है यानी कि इडली रेडी है। लेकिन मुझे आदत है कि ऐसा देख लिया और निकाल लिया, तो यहाँ पर मैं आपको बताना भूल गई और तुरंत मैं निकाल दी, क्योंकि देखकर मुझे समझ में आ जाता है कि इडली पक चुका है। इडली को हल्का सा ठंडा करके ही निकाल ले। गरम गरम में जब आप इडली को निकालेंगे इसकी शेप ख़राब होगी। और आप देख सकते हैं ये इडली को निकालने के लिए मैंने किसी चम्मच का यूज़ नहीं किया है, हल्के से हाथ से ना चारों तरफ से लूज़ करेंगे और बहुत ही आसानी से ये इडली जो है डिमोल्ड हो जाती है। बहुत ही परफेक्ट जालीदार सॉफ्ट इडली बनकर तैयार हुआ है। आप भी देख सकते हैं ये सूजी से बने हैं, लेकिन इतनी टेस्टी इतनी सॉफ्ट है ना, इस सांभर के साथ तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। आप इस सांभर को एक दिन पहले रात को बनाकर रख सकते हैं। सुबह सुबह तुरंत इडली बनाकर गर्मा गर्म सर्व कर ले, सांभर को गर्म कर ले और गरम-गरम इडली के साथ जब आप सर्व करेंगे, बस फैमिली वाले सोचते रह जाएंगे कि इतनी सुबह इतनी जल्दी इतना अच्छा नाश्ता कब आपने बना लिया। और इडली तो इतनी सॉफ्ट है कि खाने के बाद सब आपकी तारीफ़ करेंगे ही। आपको भी रेसिपी अच्छी लगी है, मेरी तारीफ़ करना चाहते हैं तो कमेंट पे ज़रूर करें। तारीफ़ किसको अच्छी नहीं लगती। इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.